आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि Graduation ke baad सरकारी Teacher kaise bane। क्या Graduation पास करने के बाद आप सरकारी Teacher बन सकते हैं या फिर उसके लिए और कोई कोर्स करना पड़ेगा, कौन सा कोर्स करना पड़ेगा, क्या प्रोसेस है, सब कुछ जानेंगे हम आज की वीडियो में। तो दोस्तों अगर आप Teacher बनना चाहते हैं, आप जानना चाहते हैं कि Teacher banne ke liye kya प्रोसेस है, स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसेस होने चाहिए, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, आपको इस वीडियो में बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं Ayush Arena यूट्यूब चैनल। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। देखो दोस्तों, अगर आप एक सरकारी Teacher बनना चाहते हैं तो सरकारी Teacher में भी कई सारी कैटेगरी होती है। एक होती है पीआरटी यानी कि प्राइमरी Teacher, एक होता है जूनियर Teacher. जो प्राइमरी Teacher होते हैं वो क्लास वन से लेके क्लास फाइव तक के स्टूडेंट को पढ़ाते हैं, और जो जूनियर Teacher होते हैं वो क्लास सिक्स से लेके क्लास एट तक के स्टूडेंट को पढ़ाते हैं, यानी कि क्लास सिक्स, सेवेंथ और एट्थ क्लास के स्टूडेंट को जो Teacher पढ़ाते हैं उन्हें जूनियर Teacher बोलते हैं। अगर आप प्राइमरी Teacher बनना चाहते हैं तो आप क्लास ट्वेल्व के बाद भी आप प्राइमरी Teacher बन सकते हैं। अगर आपको प्राइमरी Teacher बनना है तो आप क्लास ट्वेल्व पास करने के बाद आप डीएलईडी का कोर्स कर लीजिए। दोस्तों एक डिप्लोमा कोर्स है जो कि दो साल का होता है। अगर आप इस कोर्स को कर लेते हैं तो उसके बाद आप एलिजिबल हो जाएंगे प्राइमरी Teacher banne ke liye। लेकिन अगर आपको जूनियर Teacher बनना है या फिर हायर क्लासेस के Teacher बनना है तो दोस्तों उसके लिए आपको कम से कम Graduation कंप्लीट करना होगा। जी हाँ, अब बारी आती है कि कौन से स्ट्रीम से Graduation आपको करना चाहिए। तो देखो, आपको जिस भी सब्जेक्ट का Teacher बनना है ना, आपका वो सब्जेक्ट की Graduation में होना चाहिए। मान लो कि आप आर्ट्स में किसी सब्जेक्ट के Teacher बनना चाहते हो, मान लो कि आप हिस्ट्री के Teacher बनना चाहते हो, या फिर आप जियोग्राफी के Teacher बनना चाहते हो, या फिर आप साइंस के Teacher बनना चाहते हो, साइंस में कोई भी सब्जेक्ट है। तो कहने का मतलब है कि आपको जिस भी सब्जेक्ट का Teacher बनना है आपको उसी सब्जेक्ट से आगे पढ़ाई करनी चाहिए। तो मान लेते कि आपने अपनी Graduation कंप्लीट कर ली, उसके बाद क्या, तो दोस्तों अगर आपको Teacher बनना है तो Graduation के बाद भी आपको अपनी आगे पढ़ाई करनी पड़ेगी। जी हाँ, आपको Graduation के बाद बीएड का कोर्स करना पड़ेगा। बीएड यानी कि बैचलर ऑफ education. दोस्तों ये कोर्स दो साल का होता है, इसे आप ट्वेल्थ के बाद भी कर सकते हैं, आपका चार साल करना होगा। लेकिन अगर आप इसे Graduation के बाद करते हैं तो दोस्तों ये कोर्स आपको दो साल में कंप्लीट हो जाएगा। अगर किसी को भी सरकारी Teacher बनना है तो दोस्तों उसे बीएड का कोर्स तो करना ही चाहिए। ठीक है, अगर आप डीएलईडी भी कर लेते हो तो दोस्तों आप प्राइमरी Teacher बन जाओगे, लेकिन अगर आप बीएड का कोर्स कर लेते हो तो आप प्राइमरी Teacher भी बन जाओगे, आप जूनियर Teacher भी बन जाओगे, और अगर आप आगे पढ़ाई करते हो, पीजी वगैरह अपनी कंप्लीट करते हो तो आप हायर क्लासेस के भी Teacher बन जाओगे। इसलिए बीएड का कोर्स करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसकी मान्यता बहुत ज़्यादा है, पूरे देश में इसकी सभी जगह मान्यता बहुत अच्छी है। तो अगर आप बीएड का कोर्स कर लेते हो उसके बाद दोस्तों आपको टेट क्वालिफाई करना पड़ेगा। टेट यानी कि Teacher एलिजिबिलिटी टेस्ट। टेट भी कई तरीके के होते हैं, सारे स्टेट के अपने अलग-अलग होते हैं। जैसे यूपी में यूपी टेट हो गया, राजस्थान के लिए राजस्थान टेट हो गया, बिहार स्टेट के लिए बिहार स्टेट हो गया। तो कहने का मतलब है कि आप जिस भी स्टेट का टेट क्वालिफाई करोगे आप उसी स्टेट में Teacher बन पाओगे। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हो कि आप पूरे इंडिया में कहीं भी Teacher बन जाओ तो आपको सी टेट क्वालिफाई करना पड़ेगा। जी हाँ, सी फॉर सेंट्रल, यानी कि अगर आप सी टेट क्वालिफाई कर लेते हो तो आप अगर अपने स्टेट में भी Teacher बन सकते हो और अगर किसी दूसरे स्टेट में भी वैकेंसी आती है Teacher की तो आप वहाँ पे भी अप्लाई कर सकते हो, आप वहाँ पे भी Teacher बन सकते हो। तो ये फ़ायदा है सी टेट का और स्टेट टेट का। अब जिस भी स्टेट का टेट क्वालिफाई करोगे, जैसे यूपी टेट आपने किया तो आप सिर्फ यूपी में ही Teacher बन पाओगे, लेकिन अगर आपने सी टेट किया तो आप यूपी में तो Teacher बन ही सकते हो, आप उसके अलावा पंजाब में Teacher बन सकते हो, दिल्ली में Teacher बन सकते हो, बिहार में Teacher बन सकते हो, यानी कि दूसरे स्टेट में भी आप Teacher बन सकते हो। तो अगर आपने टेट या फिर सी टेट क्वालिफाई कर लिया तो दोस्तों आप Teacher के लिए एलिजिबल हो जाओगे। उसके बाद जब भी Teacher की वैकेंसी आएगी आप उसे अप्लाई करके Teacher बन सकते हो। लास्ट में जाते जाते आपसे एक बात जरूर कहना चाहूँगा कि दोस्तों देखो, Teacher की जो जॉब है बहुत अच्छी जॉब है, इसमें आपको बहुत ज़्यादा आराम भी होता है और आपको सैलरी भी बहुत अच्छी खासी मिलती है, उसके अलावा आपकी रिस्पेक्ट भी बहुत ज़्यादा होती है। तो इसीलिए दोस्तों अगर आप इस जॉब को पाना चाहते हो तो आपको अच्छी तरीके से मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों इस फील्ड में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है और अगर आपको सभी की भीड़ से अलग होना है, अगर आपको सिलेक्शन पाना है, अगर आपको एक सरकारी Teacher बनना है तो आपको अच्छी तरीके से मेहनत करना पड़ेगा, लगन से पढ़ाई करनी पड़ेगी, तभी आप दोस्तों अपना सपना पूरा कर सकते हो। इसलिए अगर आपको Teacher बनना है तो आप देखिए कि कैसे क्वेश्चन पेपर आते हैं, previous year question paper solve कीजिए, देखिए कि आपकी क्या वीक पॉइंट है, क्या आपकी स्ट्रेंथ है, अपनी स्ट्रेंथ को बनाए रखिए, अपने वीक पॉइंट पे काम कीजिए, उसे भी बेटर करने की कोशिश कीजिए। अगर आप इस तरीके से धीरे धीरे प्रैक्टिस करते रहोगे और अपनी कमियों को दूर करते जाओगे तो दोस्तों आप जरूर Teacher बन जाओगे और आपका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी छोटी वीडियो थी, लेकिन मुझे जो बात बतानी थी आपको मैंने बता दी। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में भी आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ और comment करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लगी। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।